नमस्कार दोस्तों, अगर आप Mumbai indians की टीम के सच्चे समर्थक हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, क्योंकि मुंबई INDIAN ने जहां से इस IPL में वापसी की है वो किसी दूसरी टीम के लिए करना नामुमकिन था। दिल्ली डेयर डेविल्स और Mumbai indians के बीच IPL 2018 का पचपनवां मुकाबला दिल्ली के फिरोज शाह कोटला स्टेडियम पर खेला गया। इस मुकाबले को दिल्ली डेयर डेविल्स की टीम ने अपने शानदार प्रदर्शन के चलते 11 रन से जीत लिया है और IPL 2018 का अपना समापन जीत के साथ किया है। दोस्तों, आपको Mumbai indians की हार का सबसे बड़ा कारण कौन लगता है? नीचे comment बॉक्स में जरूर बताएं। इस मैच का टॉस दिल्ली डेयर डेविल्स की टीम ने जीता और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। पहले बल्लेबाजी करने उतरी दिल्ली डेयर डेविल्स की टीम की शुरुआत एक विस्फोटक शुरुआत रही और दिल्ली के ओपनर बल्लेबाजों ने मात्र तीन ओवरों में तीस रन बना डाले थे। लेकिन इसके बाद टीम के तीस रन के स्कोर पर पृथ्वी शॉ रन आउट हो गए। वहीं टीम के अड़तीस रन के स्कोर पर ग्लेन मैक्सवेल भी आउट हो गए। इसके बाद बल्लेबाजी करने आए Rishabh Pant ने शानदार शॉट्स लगाए और अपनी टीम के लिए चवालीस गेंदों पर चौंसठ रन की एक विस्फोटक पारी खेली। इसके बाद अंत के ओवरों में Vijay Shankar और अभिषेक शर्मा ने भी कुछ अच्छे शॉट्स दिखाए और दिल्ली की टीम का स्कोर निर्धारित 20 ओवर में चार विकेट के नुकसान पर एक सौ चौहत्तर रन तक पहुंचा दिया। दिल्ली के लिए Vijay Shankar ने तीस गेंदों पर तैंतालीस रन की नाबाद पारी खेली। वहीं Mumbai indians के लिए जसप्रीत बुमराह ने अपने चार ओवर में उनतीस रन देकर एक विकेट लिया। जवाब में लक्ष्य का पीछा करने उतरी Mumbai indians की टीम को मात्र बारह रन के स्कोर पर सूर्य कुमार यादव के रूप में पहला झटका लग गया। इसके बाद एविन लुइस ने कुछ शानदार शॉट्स दिखाए और Mumbai indians का स्कोर आगे बढ़ता रहा। इसके बाद Mumbai indians की टीम को सत्तावन रन के स्कोर पर दूसरा झटका ईशान किशन के रूप में लगा। Mumbai indians की टीम को इसके बाद तीसरा झटका एविन लुइस के रूप में चौहत्तर रन के रूप में लगा। Mumbai indians इसके बाद लड़खड़ा गई और Mumbai indians की टीम उन्नीस दशमलव तीन ओवर में एक सौ तिरसठ रन पर ऑल आउट हो गई। Mumbai indians के लिए सबसे ज्यादा इक्कीस गेंदों पर अड़तालीस रन की पारी एविन लुइस ने खेली। वहीं दिल्ली के लिए Sandeep Lamichhane ने अपने चार ओवर में छत्तीस रन देकर तीन विकेट लिए। Mumbai indians के कप्तान Rohit Sharma इतने अहम मैच पर ऊपर बल्लेबाजी करने नहीं आए, वह नंबर पाँच पर बल्लेबाजी करने आए। उनका इतने अहम मैच पर ऊपर बल्लेबाजी न करने आना Mumbai indians की हार का सबसे बड़ा कारण रहा है।